गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, सभी का स्वागत है आज के इस लाइव सेशन में, जहां हम बात करने वाले हैं हमारे mp tet और CTET के गणित के यूनिट टू का सेकंड वीडियो लेक्चर। इसके पहले हम यूनिट टू का एक क्लास ऑलरेडी ला चुके हैं, जिसमें हमने गणित की संक्रियाओं की बात की थी और उसमें भी हमने जोड़ जो होता है उसकी बात की थी, योगफल का। और इसमें हमने बहुत सी और भी संक्रियाएं पढ़नी है, जैसे गुणा, भाग, घटाव, इन सब संक्रियाओं को हम पढ़ने वाले हैं। इसके पहले हम Maths की यूनिट वन भी ला चुके हैं, जिसे नंबर सिस्टम, संख्या प्रणाली, उसका भी पूरा Playlist बना हुआ है। आप चाहे तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक मिल जाएगी, देख सकते हैं। बाल्यावस्था बाल विकास का भी पहले से भी आ चुका है, सीडीपी चाइल्ड पेडागॉजी का भी पहले से पूरा क्लास हो चुका है दो यूनिट का, वो भी आप चेक कर सकते हैं, Playlist आपको मिल जाएगी। ठीक है, चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हैं और शुरू करते हैं। गुड इवनिंग, सभी का स्वागत है। फटाफट जुड़ते चलिए, जितने भी लोग सेशन से जुड़ रहे हैं पहले वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब जरूर करें और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर रखें। तो चलिए शुरू करेंगे गणित की इकाई दो। पहले ही बता दूं थोड़ा सा कोर्स के बारे में इंट्रोडक्शन कि हमारे यहाँ CTET और mp tet का कोर्स लॉन्च है, तो आप इस नई बैच के लिए अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिएगा, इस नई बैच के लिए अप्लाई कर सकते हैं mp tet और CTET के लिए। तो आप सभी लोग तैयारी कीजिए, क्योंकि जनवरी के बाद जो वैकेंसी आएगी वर्ग तीन में, उसमें आपको पात्रता परीक्षा में अप्लाई करना है, तो वहां आपको पहले से कोर्स पढ़ाई कर लेनी है। ठीक है, चलिए शुरू करेंगे। CTET के लिए भी कर लीजिएगा, दोनों कोर्सेज के अप्लाई कर सकते हैं। WhatsApp नंबर ऑलरेडी अवेलेबल था, आप उस पर मैसेज करके कोर्स की इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और जो भी जानकारी चाहिए मिल जाएगी आपको, कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं गणित के संक्रियाओं की, मैथमेटिकल ऑपरेशंस की, गणित की संक्रियाओं की। ठीक है, तो गणित की संक्रियाओं की बात हम कर रहे हैं। तो पहले भी पहले हमने देखा कि इसमें गणित की जो मुख्यतः चार संक्रियाएं होती हैं, जैसे कि जोड़, घटाव, गुणा तथा भाग, है ना। तो चार मैथमेटिकल ऑपरेशंस यानी कि गणितीय संक्रियाएं होती हैं मुख्य, इन चारों की बात हमें करनी है, जिसमें से हमने जोड़ की बात कर ली ऑलरेडी। ठीक है, और आज हम जो बात करने वाले हैं घटाव, गुणा, भाग की बात करेंगे। तो इस वीडियो लेक्चर में चीजें होंगी आगे, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे। ठीक है, ध्यान रखिएगा सभी लोग। एक तो हम जोड़ के बारे में पढ़ चुके हैं। अब जितनी भी संक्रिया है ना, उन सब संक्रिया में आपको मुख्य संक्रिया भी जोड़नी है, साथ ही साथ दशमलव वाली, यानी जोड़ कैसे करते हैं, नॉर्मल जो नंबर्स होते हैं उनको कैसे जोड़ना है, फाइव प्लस फोर, फिर फाइव पॉइंट फाइव और टू पॉइंट फाइव, यानी दशमलव वाली संख्याओं का भी जोड़। तो सेम दशमलव का घटाओ और नॉर्मल चीजों का घटाओ, नॉर्मल संख्या का गुणा दशमलव का गुणा, तो ऐसे नॉर्मल संख्या को भी पढ़ना है और दशमलव वाली संख्या को भी पढ़ना है। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि दोनों चीजें हमें साथ में लेकर चलनी है। ओके, चलिए तो इसी को बात करेंगे। तो चार संक्रियाएं मुख्यतः होती हैं। चार कौन सी मुख्य संक्रियाएं होती हैं? जोड़, घटाव, गुणा, भाग। ये भी आपको ध्यान में रखना है। ये सवाल भी पूछ चुका है, पीआईक्यू भी है, यानी गणित की मुख्य चार संक्रियाएं कौन सी होती हैं, ऐसा ऑप्शन में दिया रहेगा, या इनमें से कौन सी गणित की संक्रिया नहीं है, ऐसा भी पूछता है, ऑप्शन देता है। तो ध्यान में रखिएगा, संक्रियाओं के बारे में थोड़ा तो आपको पता होना ही चाहिए। ठीक है, तो चलिए सेशन को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं घटाव की। भाई घटाव जिसे आप माइनस, माइनस के नाम से जानते हैं ना, हम घटाव को क्या बोलते हैं अंग्रेजी में, इसे हम माइनस कहते हैं ना, अंग्रेजी में माइनस बोलते हैं, सब्सट्रैक्शन भी बोलते हैं इसको, माइनस सब्सट्रैक्शन कहते हैं इसे। घटाव क्या बोलते हैं? सब्सट्रैक्शन भी बोलते हैं ना, बचपन में माइनस प्लस पढ़ा हुआ है तो इसको सब्सट्रैक्शन भी बोलते हैं घटाव को, ध्यान में रखिएगा। तो बात करते हैं घटाव की, सब्सट्रैक्शन की। देखिए जब घटाव सब्सट्रैक्शन एक्चुअल में है क्या, इसका तात्पर्य क्या है, किसी समूह की वस्तु में से कुछ वस्तुओं को निकाल लेने से, मतलब कोई एक प्रॉपर संख्या, कोई वस्तु कुछ भी है, उसमें से कुछ आपने निकाला तो ये घटाव कहलाएगा, कुछ आपने उसमें मिलाया तो इसको हम जोड़ कहेंगे। तो याद रखिए जोड़, जोड़ में कुछ मिलता है तो भाई जोड़ हमेशा बड़ी संख्या होती है, और घटाव में से कुछ निकाल रहे हैं यानी निकालने से हमेशा कम संख्या होती है। तो आपको ध्यान में रखना है कि घटाव में हमेशा संख्याओं की कमी होती है, यानी संख्या नंबर जो भी रहेगा आपका समूह वो कम हो जाएगा और जोड़ में बढ़ जाएगा। तो जोड़ में जो आपका उत्तर आना चाहिए वो मेन संख्या से ज्यादा आना चाहिए, क्योंकि आप उसमें कुछ जोड़ रहे हैं, ठीक है। और घटाव में क्या होता है, आप मेन संख्या से कम आना चाहिए क्योंकि आप इसमें से कुछ निकाल रहे हैं, ये ध्यान रखिएगा। अगर शून्य निकालेंगे तो उतना ही आएगा या फिर उससे कम आएगा, कुछ और निकाल रहे हैं तो। जोड़ में भी वैसा ही, अगर शून्य जोड़ोगे तो उतनी संख्या आएगी या फिर उसमें से कुछ निकालोगे तो फिर वो बढ़, उसमें कुछ ऐड करोगे तो बढ़ जाएगा। तो याद रखना है कि जोड़ में या तो संख्या उतनी ही रहती है या फिर बढ़ जाती है, घटाव में या तो संख्या उतनी ही रहती है या फिर कम हो जाती है, ये ध्यान में रखना है आपको, ठीक है। और ये उतनी ही रहती है कि जो ये जो कॉन्सेप्ट है ये सिर्फ शून्य के लिए लागू होता है कि भाई अगर आप किसी में से शून्य घटाओगे तो संख्या उतनी ही रह जाएगी, किसी में ही, है ना, पांच में से शून्य घटाओगे तो पांच ही रह जाएगी, पांच में अगर पांच, पांच में अगर आप एक जोड़ते हो तो छह बन जाता है, लेकिन शून्य जोड़ोगे तभी पांच ही रहेगा, यानी ये जो वो संख्या उतनी ही रहती है, ये कॉन्सेप्ट सिर्फ शून्य के साथ ही चलता है, ध्यान रखिएगा, शून्य से ही लेना देना उसका है। क्लियर है? चलो तो सब्सट्रैक्शन ये तो समझ गए, किसी एक खास वस्तु में से कुछ क्या निकालना है। देखो फिर से मैं, मैंने पिछले क्लास में बताया था, इस क्लास में बोल रहा हूं कि जब भी आप इसको पढ़ें तो इस कॉन्सेप्ट से ना पढ़ें कि आपको तो सब्सट्रैक्शन माइनस आता है फिर सर क्यों पढ़ा रहे। भाई मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं कि हमें प्राइमरी शिक्षक बनना है, प्राइमरी लेवल का टीचर बनना है, तो हमें यह आना चाहिए कि हमें बच्चों को पढ़ाना कैसे है। भाई ये कॉन्सेप्ट सबको पता है, पर इस कॉन्सेप्ट को बच्चों के दिमाग में कैसे भरना है, आपको पढ़ाना कैसे है, वो बताया जाएगा। यानी सब्सट्रैक्शन नहीं पढ़ा रहा हूं मैं आपको, सब्सट्रैक्शन को कैसे पढ़ाना है बच्चों को ये मैं आपको पढ़ा रहा हूं। तो उसी हिसाब से पर्सपेक्टिव से सीखिए, ये नहीं कि आपको सब्सट्रैक्शन चेक करना है कि मुझे माइनस आता है कि नहीं आता है, आपको चेक करना है कि आपको जो नॉलेज है, आप जो सब्सट्रैक्शन, जो घटाव, जो माइनस, ये कॉन्सेप्ट आपको पता है, पर ये कॉन्सेप्ट आप बच्चों तक डिलीवर कैसे करेंगे, आप छोटे बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे, अपने छात्रों को, अपने विद्यार्थियों को कक्षा में कैसे, जब आप टीचर बनेंगे उनको कैसे सिखा पाएंगे, उस mind of mind of state से या उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको समझना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसका जो चिन्ह होता है ये माइनस कुछ इस प्रकार से होता है, माइनस इस चिन्ह से हम इसे निरूपित करते हैं, डिनोट करते हैं, इसे हम दर्शाते हैं, दिखाते हैं किस चिन्ह से, इस माइनस वाले चिन्ह से हम इसे दर्शाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। सब्सट्रैक्शन को, घटाव को इस माइनस वाले सिंबल से, इस चिन्ह से दर्शाया जाता है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। जैसे यहां पर एग्जांपल दिया हुआ है कि इक्यावन बकरियों के एक झुंड में से ग्यारह बकरियों को निकाल लेना, ठीक है। तो ये इक्यावन बकरियों के झुंड में से ग्यारह बकरी को निकाल लेना, कितना बचेगा? एक से एक गया शून्य, पांच में से एक गया चार, यानी सही उत्तर कितना है हमारा? चालीस, है ना। तो याद रखिएगा चालीस बकरियों का बचना। तो ये जो उदाहरण आपको यहां पर दिया है, ये जो एग्जाम्पल दिया है, ये किस प्रकार से दिया है? ये बिल्कुल घटाने का दिया है। जैसे बचपन में बच्चों को पढ़ाते हैं ना, आपके पास पांच आम है, आपने एक आम उस बच्चे को दे दिया, आपके पास कितना बचा? चार, है ना। तो ये एक उदाहरण होता है, ये एग्जाम्पल्स होता है। बच्चों को रियल लाइफ की चीजें सिखानी होती है हमेशा। ये आम, सेब, केला, टॉफी, इससे क्यों पढ़ाते हैं? क्योंकि बच्चे इन चीजों से ज्यादा रिलेट कर पाते हैं। अब बच्चों का बताओगे भाई आपके पास इतने स्मार्टफोन थे, इतने मोबाइल थे, इतने शेयर्स थे, इतने शेयर्स आपने उनको दे दिए, इतने रुपए आपने उनको दे दिए, फिर आपके इतने बच्चे, बच्चा इससे रिलेट नहीं कर पाएगा, बच्चा इससे जुड़ाव महसूस नहीं कर पाएगा। हो सकता है वो कॉन्सेप्ट को ठीक से ना समझे, हो सकता है क्या, बहुत ज्यादा चांस है। अगर आप इतने हाई लेवल से जाके उसको समझाएंगे, ऐसे उदाहरण देंगे तो नहीं समझेगा। तो अक्सर उदाहरण इसीलिए हमेशा ये टॉफी, ये सेब, केला, इसी का एग्जाम्पल दिया जाता है, ये ध्यान में रखिएगा। क्योंकि बचपन में जब हम छोटे थे तो हमको थोड़ा सा यही लगता था कि बार बार ये टीचर लोग हमें ऐसा एग्जाम्पल क्यों देते हैं, या किताबों में ये सेब, केला, ये टॉफी, इसका एग्जाम्पल क्यों लिखा है। क्योंकि भाई बच्चे इन चीजों से ज्यादा रिलेट कर पाते हैं, ज्यादा जुड़ पाते हैं, ज्यादा अच्छे से उसको समझ पाते हैं, क्योंकि उन्हें ये सब देखा हुआ है और ये सब वो खाते पीते रहते हैं। तो इस कारण से उनमें ज्यादा संभावना है कि वो इस टॉपिक को और बेटर समझेंगे और अच्छा समझेंगे। क्लियर है? चलिए तो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इस घटाव की प्रक्रिया को और डिटेल में समझते हैं, ठीक है। तो यहां पर एक उदाहरण दिया है, तो उस उदाहरण के थ्रू, उस एग्जाम्पल के थ्रू हम इसको समझेंगे। तो एग्जाम्पल क्या दिया है कि निम्नलिखित व्यंजक का मान ज्ञात कीजिए, यानी इसको सॉल्व करो, यानी इसकी वैल्यू पता करो। मान मतलब होता है value, value, find the value, है ना। ये ऐसे सवाल आपने गणित में बहुत देखे होंगे छोटी क्लासेस में, find the value, find the value वाले, मान ज्ञात करो, उसका वैल्यू पता करो, है ना। तो देखिए, तो सबसे पहली बात तो ये आपको ध्यान में रखना है कि जो भी आपको संख्या दी जाती है उसको आपको ध्यान से समझना है, ध्यान से लिखना है, ठीक है। अब यहां पर आप देखो, यहां पे एक संख्या दी है एक दो तीन चार पांच, ओके। अब मैं प्लस वाले को लाल से और माइनस वाले को ग्रीन से डिनोट करूंगा, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब माइनस वाला क्या है, माइनस फाइव सिक्स सेवन, फिर माइनस क्या है वन जीरो जीरो थ्री, और प्लस वाले को किससे डिनोट करना है मुझे, रेड से, ठीक है, plus seven eight nine plus five nine six, ठीक है। तो आपको ध्यान ही रखना है, पहले प्लस प्लस वालों को प्लस कर लो, फिर माइनस माइनस वालों को जोड़ दो। और वैसे भी आपने स्टार्टिंग से पढ़ा था, हमें बॉडमास रूल की बात की गई थी, बॉडमास है ना, वी बॉडमास, यानी bracket of division multiplication addition subtraction, ठीक है। तो बॉडमास रूल में पहले तो होता है बार, आपको कहीं बार नजर आ रहा है, नहीं नजर आ रहा, तो हम ये तो छोड़ देंगे। फिर आपको कहीं ब्रैकेट नजर आ रहा है, ये भी नजर नहीं आ रहा है। आपको डिवीजन तो करना ही नहीं है, मल्टीप्लीकेशन भी नहीं करना है, बचा एडिशन और सब्सट्रैक्शन, यानी जोड़ घटाओ, ए एस एडिशन, बॉडमास में से ए एस बचा, यानी कि हमें करना है भाई एडिशन, यानी कि हम करेंगे जोड़, उसके बाद करेंगे भाई सब्सट्रैक्शन, यानी कि घटाओ, ये ध्यान में रखिएगा, है ना। तो सबसे पहले हम प्लस करेंगे, ये ध्यान में रखना, यानी ये प्लस की वैल्यू, ये प्लस की वैल्यू, ये प्लस की वैल्यू, इनको पहले जोड़ेंगे।
ठीक, उसके बाद फिर जो बचता है उसको हम घटाएंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना, तभी सही उत्तर आएगा। तो चलो सवाल को हल करते हैं। बच्चों को ऐसे ही समझाना, बिल्कुल ऐसे ही पढ़ाने के लिए समझाना पड़ेगा, ध्यान रखेंगे, ठीक है। जैसे कि वन टू थ्री फोर, ठीक, और प्लस वाली वैल्यू क्या थी seven eight nine, seven eight nine, और प्लस वाली वैल्यू क्या थी five nine six, five nine six, ये प्लस वाले एक तरफ हो गए, ठीक है। अब माइनस वाले एक तरफ करने हैं हमें, माइनस वाले, ठीक है। माइनस में क्या है, माइनस में भाई हमारे पास सबसे बड़ी संख्या है minus one zero zero three, minus में देख लो वन जीरो जीरो थ्री। फिर उसके बाद माइनस में दूसरी संख्या क्या है हमारे पास minus five six nine, minus five six nine, और फिर माइनस में हमारे पास दूसरी संख्या क्या है, बस इतनी संख्या है, ठीक है, ध्यान रखिए दो ही हमारे पास संख्या है माइनस में है, ठीक है। तो पहली बात तो हम जानते हैं कि माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है, तो इसको हम जोड़ेंगे। माइनस माइनस क्या होता है, प्लस होता है। आप खुद ही सोचना, आपके सामने ये संख्या दी है minus one one zero three और दिया है माइनस फाइव सिक्स नाइन, ठीक है। तो हमें करना क्या है, प्लस वाले को सारे को एक तरफ, माइनस वाले को सारे को एक तरफ, ठीक है। तो ये देखो यहां पर क्या किया, one two three four plus seven eight nine plus five nine six, यानी सारे प्लस वाले को एक तरफ कर लिया और माइनस वाले को एक तरफ कर दिया, minus five six nine minus one one zero three, ठीक। तो इस प्रकार से जब हल करेंगे तो प्लस वाले को एक तरफ रख लो, माइनस वाले को एक तरफ रख लो। तो अब इसको प्लस कर लेते हैं, ठीक है। ये छह और चार दस, दस और नौ उन्नीस, तो उन्नीस को क्या आएगा हमारा भाई नौ, हासिल लगा एक, ठीक है। तो तीन एक चार, चार और आठ बारह, बारह और नौ हमारे लिए कितने हो जाएगा भाई इक्कीस हो जाएगा। तो हम लिखेंगे एक, हासिल लगेगा हमारा दो, दो दो चार, चार और सात ग्यारह, ग्यारह और पांच हो जाएगा सोलह, तो सोलह को छह हासिल लगा एक, एक एक दो, तो हमारा यहां पर प्लस करने पर आया टू सिक्स वन नाइन, तो हमने लिख दिया टू सिक्स वन नाइन। अब माइनस करने पे कितना आता है वो देखते हैं। तो माइनस माइनस भाई प्लस हो जाता है, ठीक है, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो इसको जोड़ लो, नौ और तीन कितना हो जाएगा बारह, बारह को दो हासिल लगा एक, यहां पर एक लिख दिया, एक शून्य छह कितना होगा ये टोटल सात हो जाएगा। फिर पांच और शून्य कितना हो जाएगा पांच हो जाएगा, और ये एक, और माइनस का बड़े नंबर का सिंबल माइनस लगा दो, तो यानी वन फाइव सेवन टू, तो यहां पे सॉल्व करने पे वन फाइव सेवन टू आ गया। अब इसको घटाना है तो टू सिक्स वन नाइन में से माइनस करना है वन फाइव सेवन टू, तो माइनस कर दीजिए इसको, नौ में से दो गया तो भाई सात, एक में से सात नहीं जा सकता, एक ये छह इसको हासिल देगा, तो ये कितना हो जाएगा ग्यारह, तो ग्यारह में से सात गया तो कितना बचेगा चार, और ये छह ने एक दिया था तो खुद पांच बच गया, तो पांच में से पांच गया जीरो, ठीक है, और दो में से एक एक, तो आंसर आया वन जीरो फोर सेवन, तो ये हमारा वन जीरो फोर सेवन उत्तर आ गया। तो इस प्रकार से हमने सॉल्व किया हमारा ये घटाव वाला इक्वेशन, तो ये हमारा घटाव माइनस वाला इक्वेशन सब्सट्रैक्शन, तो इस प्रकार करते हैं, ध्यान रखिएगा। एक दो संख्याएं तो बहुत आसान है, लेकिन जब लाइन से ऐसी संख्याएं आएंगी, जैसे हम पांच संख्याएं दी हैं, पांचों को जोड़ घटाना करना है, तो पहले हमने प्लस वाले को एक साथ लिख लिया, देख लो ये प्लस वाले को हमने एक साथ लिख लिया, ठीक है, और माइनस वाले को एक साथ किया। देखो माइनस माइनस था तो हमने यहां पर प्लस क्यों किया, क्योंकि माइनस माइनस हमेशा प्लस होता है। देखो कुछ अभिक्रियाएं ऐसी होती हैं जो गणित में हमको बहुत ध्यान में रखनी है, बहुत ज्यादा, ठीक है, बहुत ज्यादा ध्यान रखनी है। कुछ अभिक्रियाएं, कौन सी अभिक्रियाएं कि भाई माइनस माइनस इक्वल्स टू हमेशा प्लस होता है, ये ध्यान रखेंगे। प्लस और माइनस इक्वल टू हमेशा माइनस होता है, या माइनस और प्लस इक्वल्स टू माइनस होता है, और plus plus equals to plus ही होता है। तो जब आपको ये संक्रियाएं जो हैं गणित की, ये आपको ध्यान में रखना है। कुछ नियम है कि जब भी सिंबल्स का यानी कि जो चिन्ह होते हैं, जब उनका आपस में गुणा होता है, उन चिन्ह चिन्ह मिलते हैं, तब क्या होता है, तो माइनस माइनस हमेशा प्लस बनता है। तो यहां पर भी माइनस था, यहां पर भी माइनस था, देखो ना ये संख्या भी माइनस थी, ये संख्या भी माइनस थी, तो माइनस माइनस को प्लस कर दो। और संख्या जब भी माइनस माइनस आता था प्लस, और हमेशा चिन्ह ना बड़ी संख्या का लगाते हैं, बड़ी संख्या का, तो बड़ी संख्या माने तो minus one zero zero three, ये बड़ी है माइनस फाइव सिक्स नाइन से, तो वन जीरो जीरो थ्री के आगे कौन सा सिंबल है, माइनस, तो हमने माइनस लगा दिया था यहाँ पर सॉल्व करने के बाद, ध्यान रखिएगा। तो माइनस माइनस प्लस होता, तो माइनस माइनस लिखा था इसलिए हमने प्लस किया और सिंबल जो है बड़े नंबर का दे दिया यहाँ पर, ठीक। तो इस प्रकार से तो इन गणित की अब संक्रियाओं को, अभिक्रियाओं को अब ध्यान में रखना, ये बेसिक है, I hope ये आपको पहले से आती है। तो बच्चों को इसका ज्ञान देना ही बहुत जरूरी है, यानी अक्षरों का ज्ञान देने से पहले, यानी जब मैथमेटिकल ये आप संक्रियाएं पढ़ाएंगे तो उससे पहले ये थोड़ी सी अभिक्रियाएं जो है ना, ये रिएक्शंस पढ़ा देना कि बच्चों जब माइनस माइनस सिंबल होता है तो प्लस होता है, प्लस माइनस भी माइनस होता है, माइनस प्लस भी माइनस होता है, और प्लस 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 होता है। माइनस माइनस प्लस यानी दो नकारात्मक चीजें एक सकारात्मक, और दो सकारात्मक सकारात्मक है तो वो भी सकारात्मक ही रहेगा, ध्यान रखेंगे। और एक सकारात्मक और एक नकारात्मक है तो हमेशा नकारात्मक ही वैल्यू मिलेगी। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं, उदाहरण नंबर दो, यहां पर एग्जांपल नंबर टू को सॉल्व करते हैं। तो एग्जांपल टू दिया है, यहां पर दिया है one eight five six minus three two eight seven plus five four three two minus six seven nine. अब हमें करना क्या है, प्लस वाले को एक तरफ लिखना है, माइनस वाले एक तरफ, देख लो। तो यहां पर ये प्लस में है और ये प्लस में है, तो इनको पास में लिख लेते हैं, और ये माइनस में और ये माइनस में। तो देखो वन एट फाइव सिक्स और प्लस फाइव फोर थ्री टू, इसको जोड़ लिया इधर, ठीक है। और यहां पर माइनस वाले को एक साथ देखेंगे तो भाई माइनस ब्रैकेट के बाहर लेकर गए, माइनस को कॉमन लिया है तो यहां प्लस बन गया, या फिर ये आप ब्रैकेट हटाओगे ना तो ये क्या बन जाएगा minus three two eight seven, और ये माइनस और ये प्लस कितना हो जाएगा माइनस, यानी minus five six six seven nine, है ना। तो इस प्रकार से होगा, बस उसको बाहर लिखा है ब्रैकेट के, या इसको अलग से भी लिख सकते हैं जैसे पिछले सवाल में हमने लिखा था। फिर इसको इन दोनों को सॉल्व करो, फिर इन दोनों को सॉल्व करो, फिर इन दोनों में जो आया उसमें से माइनस कर दो, तो आपको ये उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से उदाहरण सहित जो गणित की संक्रियाएं हैं वो आपको पढ़ानी होती है। इस तरह से एग्जाम्पल देने होते हैं, एक एक बेसिक चीज आपको बतानी पड़ती है, एक एक बारीक चीज जो हमें बच्चों को दर्शानी पड़ती है, ये ध्यान में रखिएगा। क्लियर है ये हमारा इसमें से उत्तर, क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं। यानी नॉर्मल संख्याओं का घटाव तो हमने सीख लिया, अब हम बात करेंगे दशमलव संख्याओं को घटाना। जो दशमलव संख्या होती हैं, यानी कि जो डेसिमल संख्याएं होती हैं, उसको घटाने की बात करते हैं, उसको कैसे घटाते हैं, उसके घटाने की जानकारी, उसका कुछ जो नियम है वो पढ़ लेते हैं। देखो पहला हमने पढ़ा था कि हमेशा दशमलव संख्या के नीचे दशमलव संख्या रख के जोड़ते हैं, तो घटाव में भी नियम यही है, घटाने में भी हमेशा जब हमेशा डेसिमल से ही डेसिमल संख्या को घटाएंगे। जैसे कि अगर मैं कहूं टू वन को माइनस करो 2.31 से, है ना, मैं 2.31 माइनस कर दो इसमें से, तो हम वो कैसे करेंगे, ये फाइव दशमलव दो एक, पांच दशमलव दो एक और ये दो दशमलव तीन एक, याद रखो दशमलव के नीचे दशमलव होना चाहिए, तो इसको माइनस करेंगे, वन में से वन जा जीरो, टू में से थ्री नहीं जा सकता, टू में से थ्री नहीं जा सकता, तो ये एक कैरी लेगा, तो ये क्या बन जाएगा, ये ट्वेल्व बन जाएगा ना, ये ट्वेल्व बन जाएगा, ट्वेल्व में, और ये फाइव ने एक दिया था तो ये खुद फोर बन जाएगा, तो ट्वेल्व में से भाई थ्री जाएगा तो कितना बचेगा नाइन, दशमलव के नीचे दशमलव, और इसने एक दिया था खुद चार बन गया, तो चार में से दो जा दो, तो ये हमारा सही आंसर टू पॉइंट यानी दो दशमलव नौ शून्य यानी दो दशमलव नौ यानी टू पॉइंट नाइन जीरो, ये हमारा आंसर हो गया। तो इस प्रकार से दशमलव के नीचे दशमलव को रखकर ही घटाते हैं, याद रखिएगा। जिस प्रकार जोड़ वाली संख्या में दशमलव के नीचे दशमलव की बिंदु लगाकर जोड़ते हैं, ठीक उसी प्रकार एकदम भाई घटाव की प्रक्रिया भी करते हैं। माइनस भी, घटाव भी, सब्सट्रैक्शन भी बिल्कुल उसी प्रोसेस से, उसी मेथड से, उसी उसी विधि से होता है, ध्यान रखेंगे। बस इसमें फर्क इतना है, सिर्फ इतना अंतर है कि ऊपर वाली संख्या में से नीचे वाली संख्या को इकाई दहाई के स्थानीय मान को ध्यान में रख के, यानी प्लेस वैल्यू को ध्यान में रख के। अब जैसे यहां पर क्या होता है, ये एक और सवाल देखो, मैं एक और एग्जांपल देता हूं। फाइव दशमलव टू वन में से माइनस करना है दो दशमलव तीन एक नौ को, अब तीन एक नौ को माइनस करना है, अब तो ये अब तो ये थोड़ा दिक्कत है, जैसे पांच दशमलव दो एक है यहां पर तो, और हमें माइनस करना है टू पॉइंट थ्री वन, तो पॉइंट के बाद इसमें ज्यादा नंबर है टू पॉइंट थ्री वन नाइन, तो अब यहां कुछ नहीं है तो यहां पर जीरो लगा देते हैं, ध्यान रखिएगा जीरो है, कुछ नहीं मतलब जीरो है, तो जीरो में से नौ नहीं जा सकता, तो यहां से एक आएगा, तो ये कितना बन जाएगा दस, दस में से नौ जाए एक, एक ने इसको एक दिया था, खुद खुद क्या बन गया ये जीरो बन गया, इस जीरो में से एक नहीं जाएगा तो ये दो से मिलेगा एक हासिल, तो ये बच जाएगा दस, दस में से एक जा भाई ये बच जाएगा नौ, ठीक है। और यहां पर भाई आप देखेंगे कि इसने एक हासिल दिया था, इसको एक दिया था ना भाई, क्योंकि दो में से तीन तो यहाँ जा नहीं सकता, एक में से तीन नहीं जा सकता, तो ये यहां पर एक हल देगा तो ग्यारह में से यहां पर जाएंगे भाई, ये तो एक बन चुका है ना, तो ये भाई ग्यारह में से जाएंगे तीन, तो ये कितना बच जाएगा नौ, ग्यारह में से तीन गए तो नौ, नौ नहीं भाई आठ बचेगा, क्या बचेगा आठ। जो मैं बोलूं दोहरा मत दिया करो, सोचा भी करो कोई सही बोल रहा है कि नहीं। तो आठ दशमलव एक दिया था इसने, तो चार, चार में दो हजार दो, two point eight nine one, two point eight nine one. वैसे भी देख लो पॉइंट जीरो नाइन घटा है तो पॉइंट जीरो नाइन, ओके क्लियर है। तो ऐसा होता है, हमेशा दशमलव के नीचे ही दशमलव रखो और घटाओ, बस कोई भी गलत होगा नहीं। बेसिक रूल फॉलो करो। आपको गणित जितना अच्छे से आप चाहते हो ना गणित में छोटी गलती ना हो, बारीक गलती ना हो, तो आपको ध्यान ये रखना है कि हमेशा बारीक से बारीक, छोटे से छोटे नियम को फॉलो करो, परंपरागत तरीके से पढ़ो। अगर परंपरागत तरीके से हल करोगे ना तो कोई भी गलती होगी नहीं गणित में, ठीक है। जैसे यहां पर दिया है देखो सिंबल, यहां पर आपको देखने मिलेगा, यहां आप देख पाएंगे कि यहां दिया है five three six nine point three eight four, तो उसमें हमको घटाना है फाइव टू थ्री दशमलव जीरो टू नाइन। देखो दशमलव के नीचे दशमलव है, ये ध्यान में रखेंगे आप, है ना, दशमलव के नीचे ही दशमलव है, क्लियर। चलो तो यहाँ माइनस करते हैं, चार में से नौ जा ही नहीं सकता तो यहाँ से कैरी लेगा तो ये क्या बन जाएगा चौदह, और ये खुद क्या बन जाएगा सात, चौदह में से नौ गया तो भाई पांच, और ये खुद क्या हो जाएगा सात में से दो गया तो पांच, तीन से शून्य गया तो तीन, नौ में से तीन गया तो छह, छह में से दो गया तो चार, तीन में से पांच नहीं जा सकता तो ये इसको हासिल देगा, ये तीन का हो जाएगा तेरह, तेरह में से पांच गया तो आठ, और इसने हासिल दिया था खुद चार हो गया था चार, तो ये आ गया हमारा उत्तर, ठीक है। तो इस प्रकार से गणित में घटाव की संक्रिया परफॉर्म की जाती है। तो इस तरह से घटाव की जो संक्रियाएं हैं सॉल्व की जाती है, ध्यान में रखिएगा। आपको अगर कोर्स परचेस करनी हो किसी और को भी तो इस नंबर पर WhatsApp मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। आपको सिर्फ मैसेज करना है, कॉल नहीं, और दूसरों तक भी इंफॉर्मेशन पहुंचा सकते हैं। जो भी mp tet और CTET पढ़ने के इच्छुक है तो उनको क्लासेस यहां से प्रोवाइड की जा सकती है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। उदाहरण के साथ, एग्जाम्पल के साथ हम इसको सॉल्व करते हैं कि दशमलव की संख्या को जब घटाने जाते हैं तो कैसे घटाते हैं। तो यहां पर देखिए व्यंजक का, ये व्यंजक का मान ज्ञात करना है। कौन सा व्यंजक, देखो एक दो तीन चार पांच, यहां भी ध्यान रखना प्लस के साथ प्लस, माइनस के साथ माइनस, ठीक है। तो ये प्लस है, ये भी प्लस है, भी प्लस है, भी प्लस है, तो सारे प्लस वालों को एक साथ लिख लो, ठीक है, और माइनस वाले को अलग से लिख लो, ठीक। तो यहां पर एक संख्या हमको माइनस वाली दिखी, ठीक है, और बाकी सब प्लस वाली। तो हम क्या करेंगे, देखो प्लस वाले को सबको एक साथ लिख लिया, माइनस वाले को अलग कर लिया, तो इन सबको पहले जोड़ दो और फिर माइनस आ गया, है ना। अब इसको जोड़ना है तो देखो ये इतना जो एक साथ लिखा था इसको जोड़ के भी देख सकते हैं, मैं दिखा देता हूं आपको जोड़ के कुछ इस प्रकार से। ये 59.67, 61.73, 61.73, 5.89, 5.89, दशमलव के नीचे दशमलव आना चाहिए बस, और कुछ नहीं। और ये देखो zero point zero point zero nine three, ठीक है, इसको हमें जोड़ना है पहले, ठीक है, जोड़ना है। अब इसके नीचे कुछ नहीं है तो मैंने बताया था क्या रहेगा हमारा भाई, zero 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 zero, क्या बचेगा ये थ्री, जोड़ रहे हैं सात तीन दस, दस और नौ उन्नीस, उन्नीस और नौ भाई अट्ठाईस, अट्ठाईस को आठ, अट्ठाईस को आठ, हासिल लगा दो, तो दो और छह आठ, आठ और सात कितना हो गया पंद्रह, पंद्रह और आठ तेईस, तेईस और शून्य तेईस ही होता है, तो यहां लिख देंगे तीन, बचा दो हासिल, और दशमलव के नीचे दशमलव, तो दो और नौ ग्यारह, एक बारह, बारह पांच सत्रह, सत्रह को सात, सत्रह क्या लिखेंगे सात, हासिल लगा एक, छह पांच ग्यारह और एक बारह, तो ये हो गया one two seven point three eight three, तो आया one two seven point three eight three पहले से आया, ठीक है। अब माइनस वाला इसके साथ में तो माइनस फोर पॉइंट टू थ्री, आप one two seven, one two seven दशमलव थ्री एट थ्री दशमलव माइनस क्या करना है four two, minus four two eight three minus करना है, कुछ नहीं है तो जीरो, थ्री में से जीरो गया भाई थ्री, एट में से थ्री गया फाइव, थ्री से एट जा नहीं सकता तो एक कैरी देगा, ये हो जाएगा थर्टीन और ये हो जाएगा सिक्स, थर्टीन में से एट जाएगा तो कितना बचेगा भाई पांच, कितना बचेगा पांच, दशमलव के नीचे दशमलव, और छह में से दो जा चार, दो में से चार जा नहीं सकता, कैरी देगा तो बारह में से चार गया तो आठ, और ये शून्य हो गया था शून्य, यानी zero eight four point five five three, यानी eight four point five five three. यहां पर देख पा रहे हैं संक्रिया हल देख पाया आपने क्लियरली, ओके। तो ये इस प्रकार से उदाहरण करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये हमारा उत्तर हो गया यहाँ पे। इस प्रकार से गणित की संक्रिया करनी है। बेसिक नियम पढ़ाई, भले ही आपको लेंदी प्रोसेस लग रही है, थोड़ा सा बोर लगेगा, अरे अरे क्या बोर लग रहा है, बहुत लंबा चौड़ा प्रोसेस है, लेकिन हाँ गलती होने के चांसेस एकदम कम हो जाएंगे। और ये हमें बोर लग रहा है, हमें अलग लग रहा है, लेकिन ये स्टूडेंट्स को नहीं लगेगा, क्योंकि भाई जो छोटे बच्चे को आप पढ़ाने वाले हो प्राथमिक कक्षाओं में, उस बच्चे के लिए सब कुछ नया है, उसका दिमाग इतना डेवलप नहीं है, तो उसको आप उसी तरीके से पढ़ाइए, उसी हिसाब से, ठीक है। अब बात कर रहे हैं गुणा की, गुणा की जोड़ हो गया घटा हो गया, अब बात होगी गुणा की। गुणा मतलब भाई मल्टीप्लीकेशन, क्या बोलते हैं इसको, मल्टीप्लीकेशन कहते हैं, इसका नाम है मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। इसको हम पढ़े हुए हैं, गुणा मल्टीप्लाई करना जिसे हम कहते हैं। तो अब गुणे की बात करते हैं, गुणा एक्चुअल में होता क्या है, ठीक है। गुणा मल्टीप्लिकेशन की अवधारणा से आशय किसी भी संख्या को समान रूप से कितनी बार पुनरावृत्ति, यानी कितने बार दोहरा गया है, यानी कि अगर मैं दो का गुणा दो से करता हूं, यानी दो को कितने बार दोहरा गया, दो को, दो मतलब एक बार और दो बार, ठीक है, एक बार और दो बार। दो को अगर तीन से गुणा किया गया है, इसका मतलब तीन बार दोहराया गया होगा, दो दो दो। दो को अगर चार से गुणा किया गया है मतलब इसको चार बार दोहराया गया होगा, समझ गए। किसी भी संख्या का किसी संख्या से गुणा कर रहे हैं, इसका मतलब उतनी बार उस संख्या को दोहरा रहे हैं, यानी फाइव इंटू थ्री किया तो पांच को तीन बार, पांच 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 यानी पंद्रह, ये ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो किसी भी संख्या को गुणा का आशय है कि उसे कितनी बार पुनरावृत्ति पुनरावृत्ति हुई है, मतलब कितनी बार उसको दोहराया गया है, कितनी बार उसको दोहराया गया है, ध्यान में रखना कितनी बार दोहराया गया है, ठीक है। पुनरावृत्ति का मतलब क्या है, किसी चीज को, किसी संख्या को कितनी बार उसको दोहराया गया है, कितनी बार उसको रिपीट किया गया है, ये आपको ध्यान रखना है। इसे हम x यानी कि एक गुणा चिन्ह से ऐसे करते हैं, x से, ध्यान रखिएगा, उसको गुणा का चिन्ह कहा जाता है, लेकिन x नहीं बोलेंगे आप, x जैसा है बट x नहीं बोलेंगे, ठीक है। गुणा का चिन्ह से निरूपित किया जाता है, दर्शाया जाता है, दिखाया जाता है, ठीक है। जैसे बारह बाय पांच यानी बारह की पांच बार पुनरावृत्ति है, एक दो तीन चार पांच, बारह पचे साठ है ना, बारह पचे साठ। अब बारह का पांच बार किया है तो बारह पचे साठ, तो किस प्रकार से फाइव टू जा टेन को जीरो, फाइव टू जा टेन को जीरो और कैरी का वन, फाइव वन जा फाइव और वन सिक्स, यानी सही आंसर साठ आ गया हमारा। तो ये गुणा ऐसे करते हैं, बच्चों को ऐसे बताना है। और जो पहाड़ा, जो टेबल होता है जिसे हम पहाड़ा कहते हैं, पांच का पहाड़ा, छह का पहाड़ा, दस का पहाड़ा, दस से कम दस, दस दूनी बीस, दस तिया तीस, ऐसे पढ़ाते हैं ना, तो वो क्या है, गुणा ही तो है। दस तिया यानी दस का तीन बार है ना, तीन बार जोड़ेंगे दस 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 तो कितना हो गया, तीस हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। तो मल्टीप्लीकेशन मतलब जोड़ना ही है, लेकिन उतनी बार शॉर्टकट में। अगर हम मान लो ये संख्या है एक को एक को हम अगर बीस बार जोड़े तो कितना आएगा? तो आप बैठ के ऐसे जोड़ते रहोगे बीस बार, एक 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 ऐसे जोड़ते रहोगे, नहीं ना? तो एक को बस सीधा बीस से गुणा कर देना, आपको उत्तर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये फायदा है गुणा का, ये फायदा होता है कि आप इतनी बार जोड़ते बैठो उससे अच्छा तुरंत गुणा कर लो फट से, ठीक है। चलो भाई एक था तो बीस बार जोड़ भी लोगे, लेकिन एक दो तीन चार इसको जोड़ने बैठे तो तब नहीं होगा ना। तो इसीलिए गुणा का जो संख्या मिलती है उसको फट से गुणा किया जा सकता है, गुणा से बहुत जल्दी हल निकाला जा सकता है, ठीक है। तो ये हो गया भाई, एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। चलो बढ़िया से उदाहरण देखते हैं, बच्चों कैसे उदाहरण के थ्रू समझाना है, उदाहरण के माध्यम से कैसे समझाओगे, कैसे उनको पढ़ाओगे, वो भी एक बार देख लो यहाँ पर। चलो तो देखिए ध्यान से इसको, निम्नलिखित के गुणात्मक का मान क्या होगा, यानी इसकी वैल्यू क्या होगी, इसके मल्टीप्लीकेशन का, मल्टीप्लाई का जो मान होगा, वैल्यू कितनी होगी। 538 का गुणा 7329 से, ठीक है। अब ये भी ध्यान रखना है कि भाई एक संख्या के नीचे एक संख्या आनी चाहिए, ये भी तो ध्यान में रखना है ना हमेशा। Five three eight four seven three two nine, seven three two nine गुणा करने के लिए अब गुणा का चिन्ह लगा दो, ठीक है। तो कैसे गुणा करते हैं, तो 9 का 4 से फोर नाइन जा, नाइन फोर जा, फोर नाइन जा, कितना होगा भाई थर्टी सिक्स को सिक्स कैरी का थ्री, ठीक है, हासिल लगा तीन। नौ का आठ से एट नाइन जा सेवेंटी टू, सेवेंटी टू और थ्री भाई कितना हो गया सेवेंटी फाइव, तो लिखेंगे फाइव कैरी का इस वक्त हमारे पास सेवन। फिर नाइन का थ्री के साथ, पहले इसका इसके साथ, फिर भाई देखो अगर मैं आपको थोड़ा सा और क्लियरली यहां पर दिखाऊं तो आप कैसा लिखेंगे, पहले नौ का चार के साथ करो, फिर नौ का आठ के साथ करो, फिर नौ का तीन के साथ, और फिर नौ का पांच के साथ, ठीक है। अब सेम चीज आपको इससे साथ रिपीट करनी है, यानी पहले दो का चार के साथ, फिर दो का आठ के साथ, और फिर दो का तीन के साथ, दो का इसके साथ, ऐसे ही करते चलना है ना गुणा। ये तो आप समझते ही हो ऑलरेडी, है ना, ये आपने पहले भी पढ़ा हुआ है, तो बहुत महत्वपूर्ण है ये और इजी भी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, नौ का चार के साथ किया था तो हमने यहां पर कितना आया था, चार नौ छत्तीस, छह हासिल लगा तीन। नौ का आठ के साथ किया तो 72, 72 और 3 कितना हो गया 75 को 5 और कैरी का 7। अब 9 का 3 जा, 9 3 जा 27, 9 त्रिक 27, 27 और 7 कितना होता है भाई 35, 35 का 5 हासिल लगा 3, 9 का 5 के साथ 9 5 जा 45, 45 और 3 48, यानी हमने कितना लिख दिया 48, ठीक है। इसको मैं थोड़ा रेड में ही कर लेता हूं, तो नहीं बाद वाली संख्या को बाद में फिर मैं ग्रीन से कर दूंगा तो अच्छा हो जाएगा। 48 हो गया, ओके, ठीक है, 48 हो गया। अब इसको मैं ग्रीन से करता हूं। अब हम मल्टीप्लाई करेंगे, नाइन, नाइन वाला हो गया हमारा टू का, टू का फोर के साथ, फिर टू, टू का कुछ इस प्रकार से करेंगे, ध्यान रखिएगा, ठीक है। टू का फोर के साथ, टू का एट के साथ, टू का थ्री के साथ, टू का फाइव के साथ, ठीक। तो टू फोर जा, अब यहाँ जीरो छोड़ के लिखना है क्योंकि आप एक संख्या यहाँ छोड़ रहे हैं, तो इकाई छोड़ के जीरो लगा दो, फिर लिखो टू फोर जा एट, टू एट जा सिक्सटीन, कैरी का वन, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स और वन सेवन, टू फाइव जा टेन, इस प्रकार से। अब आपको दो जीरो छोड़ना पड़ेगा, ठीक है। अब मैंने ये तो कर दिया, अब अब करेंगे हम थ्री का मल्टीप्लाई, तो जितने संख्या ले जा रहे हो तो छोड़ो, उसको छोड़ो। अब ये थ्री यहां पर आना चाहिए ना, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व को टू, कैरी का वन, थ्री एट जा ट्वेंटी फोर और वन ट्वेंटी फाइव को फाइव, कैरी का टू, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन और टू इलेवन, इलेवन को वन, कैरी का वन, थ्री फाइव जा फिफ्टीन और एक सिक्सटीन, यानी सिक्सटीन। ठीक, इस प्रकार से हो गया। अब बचा सेवन, सेवन का करेंगे तो चलो सेवन का भी कर लेते हैं, देख लेते हैं सेवन का। चलो सेवन का कर लेंगे। पहले दो दो संख्या थी तो दो छोड़ा था, अब तीन संख्या तीन छोड़ो, एक दो तीन छोड़ दो, ठीक है। अब तीन छोड़ के लिखो, थ्री फोर जा आ, इसका क्या कहते हैं सेवन का करेंगे, ये हो गया हमारा नौ का, ये खत्म। फिर हमने किया टू का, ये खत्म। फिर हमने किया थ्री का, ये खत्म। अब बचा सेवन, तो सेवन का फोर के साथ, फिर सेवन का एट के साथ, सेवन का फोर के साथ, सेवन का एट के साथ, सेवन का थ्री के साथ, सेवन का फाइव के साथ, ऐसे गुणा करेंगे। फिर सेवन फोर जा, अब बच्चों को बताना है, मुझे पता है कि आपको आता है, है ना, ये आपको पहले से जानकारी है, लेकिन बच्चे को कैसे सिखाना है ये भी आपको आना चाहिए, ये ध्यान रखेंगे। तो सेवन फोर जा भाई कितना आएगा, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट ही होगा ना, बताइए भाई, मैं नहीं बोलूंगा, खुद से भी तो बोल दो। सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, भाई नहीं आता सेवन फोर जा तो फोर सेवन जा कर लो, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, फोर एट जा थर्टी टू, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स, फोर टेन जा फोर्टी, तो फोर सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट को एट कैरी का टू, सेवन एट जा कितना होगा भाई, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, सेवन एट जा कितना होगा बताओ, मैथ तो आना चाहिए ना। सेवन एट जा कितना होगा, सेवन का एट बार करेंगे तो कितना होगा, एट बार या तो प्लस कर लो या फिर एट इंटू कर लो, डायरेक्ट टेबल याद होना चाहिए। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन होता है, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स होता है, फिफ्टी सिक्स और टू फिफ्टी एट, तो हम लिखेंगे एट, कैरी के हमारे पास बचे फाइव। फिर सेवन का थ्री के साथ सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और फाइव ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स को लिखा सिक्स, कैरी के बचे टू। फिर सेवन फाइव जा thirty five, thirty five, thirty six, thirty seven, carry के टू थे, थर्टी सेवन यहां पर लिख देंगे। तो अब ये टोटल होगा, इसको प्लस कर दो, जीरो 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 सिक्स आया सिक्स, ठीक है। अब मैं फिर से रेड से करता हूं, बढ़िया रहेगा, ओके। चलो तो सिक्स जीरो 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 बचा सिक्स, फाइव और एट, आठ और पांच तेरह को तीन, कैरी लगा वन, आठ एक नौ, नौ और छह पंद्रह, पंद्रह सोलह सत्रह, सत्रह को सात, कैरी लगा वन, तो वन और फोर फाइव, फाइव और सेवन कितना होगा ट्वेल्व, ट्वेल्व और फाइव कितना हो गया सेवनटीन, सेवनटीन और एट कितना हो गया, ये ध्यान रखिए सेवनटीन और एट कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव को फाइव, कैरी के टू, कैरी का टू, तो two zero two one three, three और एट इलेवन, इलेवन को भाई वन, कैरी का बचा वन, वन वन टू, टू और सिक्स एट, एट और सिक्स भाई फोर्टीन टू फोर, कैरी का वन, वन वन टू और सेवन नाइन और यहां पर थ्री, तो three nine four one five seven three.
ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा भाई हल आ गया। तो इस प्रकार से हम कर सकते हैं, इस प्रकार से आप इसको चाहे तो सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी यहां पर गलत आया है, यानी ये आपको सही आंसर नहीं आ रहा है, इसका मतलब भाई कुछ गड़बड़ी हुई है। Three nine four one five seven three six one seven five three six, तो कुछ गड़बड़ी यहां पर हुई है। फिर से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, फिर से एक बार करके आप देख सकते हैं क्या गड़बड़ी हुई है, कहां छूटा है। ठीक है, एक बार कैलकुलेशन करके रफ में जरूर देखिएगा। ठीक, तो ऐसे ही आपको उदाहरण आएंगे, ऐसे उदाहरण बच्चों को समझाते चलना है। फिर आता है दशमलव संख्या की गुणा करना। जो डेसिमल संख्या होती है, जो दशमलव संख्या होती है, उसको कैसे गुणा करते हैं, उसका मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं, वो भी सीख लेते हैं। चलिए ठीक है, उसकी बात करते हैं। भाई दशमलव, सबसे पहले हम बिना दशमलव के लिए अंकों को गुणा करेंगे। मतलब आप क्या करो, पहले नॉर्मल संख्या गुणा कर दो। जैसे मैंने संख्या दी है बावन दशमलव दो पांच का गुणा करना है दो दशमलव छह चार से, चलो इससे गुणा करना है। तो हम क्या करेंगे, दशमलव हटा देंगे, तो हमारे पास संख्या क्या बचेगी, फाइव टू टू फाइव। थोड़ा ध्यान देंगे यहां पर, तो हमारे पास क्या संख्या बचेगी दशमलव हटाने के बाद, भाई हमारे पास दशमलव हटाने के बाद क्या बचेगी, फाइव टू टू फाइव, ठीक है, और ये बचेगा टू सिक्स फोर, कितना बचेगा टू सिक्स फोर, और गुणा कर देंगे। और जितना भी उत्तर आएगा ना, क्या करेंगे, जितने दशमलव के बाद संख्या उसके बाद दशमलव लगाना, यानी मान लो ये दो संख्या दो संख्या यानी चार, अब मान लो अगर जवाब ऐसा आता है seven three two eight five nine one seven, तो हमने कितने दशमलव हटाए थे, दो दो चार, यानी चार संख्याओं के हमने दशमलव हटाए थे, तो एक दो तीन चार के बाद दशमलव लगा दो, आ गया उत्तर, यही हमारा उत्तर हो जाएगा। तो याद रखना, जब भी, भी आपको दशमलव की संख्या का गुणा करने मिलता है तो पहले आप तो दशमलव हटा के नॉर्मल संख्या का गुणा करो, फिर जितने दशमलव के बाद जितनी संख्याएं थी उतने संख्याओं के बाद दशमलव लगा देना। जैसे दो संख्या के बाद इधर था और दो संख्या के बाद इधर था, दो दो कितने हो गए चार, यानी एक दो तीन चार संख्या के बाद दशमलव लगा दिया, तो इस तरह से हमारा उत्तर आ जाता है। ये ध्यान में रखना है, जरूरी नहीं कि इतना ही आएगा, लेकिन आपको करना एग्जाम्पल के थ्रू बता रहा हूं। तो तत्पश्चात हम दाएं से उतने अंकों के बाद दशमलव लगाएंगे। पहले नॉर्मल संख्या ना, पहले हम बिना दशमलव के आप अंकों को गुणा कर लो, उसके बाद फिर इधर राइट साइड से दाएं साइड से जितनी संख्या थी दशमलव के बाद उतना आप क्या कर दो, उतनी संख्या के बाद दशमलव लगा दो, है ना, जितने अंक की दी संख्या में दशमलव के बाद है उतना आप लगा दो। तो इस तरह से मल्टीप्लीकेशन होता है। जैसे यहां पर दिया हुआ देखो 1.41 गुणा 22, ठीक है, 1.41 गुणा 22 दिया है, ठीक है, तो हम दशमलव हटा देते हैं, दशमलव हटा देते हैं, तो 141 को 22 से गुणा कर देते हैं, ठीक है, दो एकम दो, दो चार दूनी आठ, दो एकम दो, ठीक है, शून्य लगाओ, फिर दो का एक के साथ दो, दो का चार के साथ, दो का चार के साथ फिर से आठ, और दो का एक के साथ दो, तो यहां पर आ गया हमारा उत्तर क्या आएगा, दो आठ दो दस को शून्य हासिल लगा एक, ठीक है, आठ दो दस ग्यारह, ग्यारह को एक हासिल लगा एक, यह हो जाएगा थ्री वन जीरो टू। हमारा जवाब आया थ्री वन जीरो टू आ गया, ठीक है। और हमने दशमलव जो था हमारा कितनी संख्या के बाद था, देखो यहाँ पर दो संख्या के बाद पॉइंट फोर वन, तो दो संख्या के बाद आप क्या कर दो, दशमलव लगा दो, दो संख्या के बाद दशमलव आप लगा दो, तो हम यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, थर्टी वन पॉइंट जीरो टू हमारा उत्तर होगा। तो ये ध्यान में रखेंगे, थर्टी वन पॉइंट जीरो टू हमारा उत्तर हो जाएगा, ठीक है। ये आप ध्यान में रखेंगे कभी भी। अगर ये कुछ इस प्रकार से होता one four one into two point two, तब आप इस प्रकार से करते इसको दशमलव लगा के इस प्रकार से करते, तीन अंक के बाद दशमलव, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ये दो अंक ये और एक यहाँ पर, यहाँ का दशमलव छूटा हुआ है, ध्यान में रखेंगे आप कुछ इस प्रकार से, ठीक है। तो हमारा अगर सवाल ये है तो जवाब इस प्रकार से होगा। तो आपको यही उदाहरण ध्यान में रखना है। उदाहरण थ्री यहाँ पर भी दिया है, देख लो आप, थर्ड एग्जाम्पल जो दिया है वैसे ही दिया है, two point seven three two, zero point eight seven, two point three, यानी तीनों गुणा करो पहले दशमलव हटा के, यानी टू सेवन थ्री टू और जीरो पॉइंट एट सेवन है तो हटा दो, एट्टी सेवन के गुणा करना, फिर जो आएगा उसका मल्टीप्लाई आप किससे करना, टू पॉइंट थ्री से, यानी ट्वेंटी थ्री से, फिर एक दो तीन चार पांच छह जो भी संख्या आएगी उस छह संख्या के बाद आप दशमलव लगा देना। इस प्रकार से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो ऐसे ही दशमलव की संख्याएं सॉल्व होती हैं, क्लियर है। तो ये होगी दशमलव वाली। अब इसके बाद हम गुणा की और भाग की भी बात करेंगे, थोड़ा सा भाग की बात भी करेंगे। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर जो हमारी थर्ड क्लास होगी यूनिट टू की, कल जो क्लास होगी उसमें पूरी तरह से हमें खत्म कर देंगे। तो ये हमने जोड़ भी सीख लिया, घटाव भी सीख लिया और गुणा भी सीख लिया, सबको नॉर्मल संख्या भी सीखी और दशमलव का घटाना भी जोड़ना भी ये सब भी सीखा। ओके, क्लियर है। तो ये पूरा यहां तक का वीडियो लेक्चर हुआ। इसके बाद की जो क्लास होगी उसमें हम यूनिट टू खत्म कर देंगे। उसके बाद फिर यूनिट सेकंड की प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस लाएंगे और उसके बाद फिर हम नया सब्जेक्ट हिंदी स्टार्ट करेंगे। उसके बाद हम हिंदी पढ़ना स्टार्ट कर देंगे, जिसमें हम हिंदी का पूरा जो सिलेबस है वो भी कवर अप करेंगे। हिंदी के दो इकाई शुरुआत में पहले पढ़ेंगे। ओके, तो आज की क्लास में जुड़ने के लिए धन्यवाद। सेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। पुरानी वीडियोस नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट चेक करो, आपको बाल विकास की, आपको गणित की, आपको दूसरे विषयों की पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, इकाई एक के भी सब मिल जाएगी। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वरना चैनल पर जाकर आप प्लेलिस्ट में भी देख सकते हैं। और चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब जरूर करें, बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर रखें और कोर्स परचेस करने के लिए आप भाई दिए गए नंबर पर WhatsApp मैसेज कर सकते हैं हमको। आपको जो भी कोर्स खरीदना है, जो भी कोर्स, चाहे CTET हो या mp tet हो, अगर आप वो कोर्स चाहते हैं तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। आपको इस WhatsApp नंबर पर मैसेज करना है, इस नंबर पर WhatsApp मैसेज करें, कॉल नहीं करना है, मैसेज करना है, तभी मैं रिप्लाई दे पाऊंगा, ठीक है। उसके बाद आपको कोर्स परचेस कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए देखते रहिए हमारा चैनल study class.